नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे, जिसमें हम आपको बताते हैं कि किस तरह आप खुश रह सकते हैं। आपका कोई अपना आपसे रूठ गया है या कोई ऐसा इंसान जिससे आप बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो है कि अब आपसे बात करके ही राज़ी नहीं है, वो आपकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करते, तो ऐसे में क्या किया जाए, आइए मैं आपको बताती हूँ। ऐसे में करना ये है कि आपको वशीकरण विधि का सहारा लेना है। जी हाँ, आपको वशीकरण विधि का सहारा लेना है, जिसके माध्यम से आप जो है वशीकरण कर उस व्यक्ति को अपना बना सकते हैं, ताउम्र के लिए उसे अपने पास रख सकते हैं। जब आप चाहेंगे वो वैसे ही कार्य करेंगे जैसे आप चाहेंगे, लेकिन ये तभी होगा जब आप वशीकरण विधि का प्रयोग करेंगे। लेकिन एक और बात मैं आपको बता दूं कि वशीकरण विधि का प्रयोग तभी कीजिएगा जब आपकी नीयत साफ हो। जी हाँ, साफ नीयत से किया गया कार्य सिद्ध होता है, लेकिन अगर आपकी नीयत खराब है या आपकी मंशा अच्छी नहीं है तो कोई भी कार्य अगर आप करते हैं तो वो सिद्ध नहीं होता, और अगर गलती से वो कार्य सिद्ध भी हो जाता है तो परिणाम जो है बहुत ही भयावह होते हैं, जिसके बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते। इसलिए ऐसे परिणामों से बचें और अपने आप को ऐसी गलत धारणाओं से, गलत भावनाओं से दूर रखें और सही मंशा के साथ सही कार्य करें ताकि आपके जीवन में सब कुछ अच्छा हो। तो आज जो विधि मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो बहुत ही सरल और बहुत ही कम खर्च वाली है। कभी आपने सोचा है क्या एक रुपए में किसी का वशीकरण करेंगे? जी हाँ, सुनकर आपको हंसी आई होगी शायद, लेकिन ऐसा नहीं है। तो किस तरह आप किसी को अपना बना सकते हैं सिर्फ एक रुपए में? जी हाँ, सिर्फ एक रुपए में आप किसी को भी अपना बना सकते हैं, किसी का भी वशीकरण कर सकते हैं। दर्शकों, कपूर जो सिर्फ एक रुपए का आता है, ये कपूर आपकी मदद कर सकता है किसी को आपका अपना बनाने में। और ये कैसे होगा, आइए मैं आपको बताती हूँ कि कपूर के माध्यम से किस तरह आप किसी को अपना बना सकते हैं। दर्शकों, आपको लेना है कपूर। जी हाँ, एक कपूर की टिक्कियाँ लेनी है जिसके माध्यम से आप किसी भी व्यक्ति को अपना बना सकते हैं, किसी से प्यार कर सकते हैं। किसी से अगर आप प्यार करते हैं, वो आपका प्यार खो गया है या आपसे बात नहीं करना चाहता या किसी और के पास चला गया है, तो उसे अपने पास वापस बुला सकते हैं। दोबारा उसे आपसे प्यार करने के लिए उसके दिल में चाहत जगा सकते हैं। कैसे, आइए बताते हैं। आपको करना क्या है, सुबह सूर्योदय से पहले आपको उठना है, स्नान करना है और स्नान करके साफ सुथरे वस्त्र पहनकर आपको घर से दूर जाना है, एक ऐसी जगह जहां कोई ना हो, एक पीपल का पेड़ हो। जी हाँ, उसके पास आपको ये कपूर लेकर जाना है। जब उसके पास आप ये कपूर लेकर जाएंगे, कपूर को हाथ में रखिए, इस तरह इसे कवर कीजिए। कपूर को आपने हाथ में रखना है और इस तरह कपूर को कवर करना है।
और कपूर को कवर करने के बाद एक मंत्र का आपको तीन बार उच्चारण करना है। जो मंत्र आपको दिया जाएगा उस मंत्र का तीन बार उच्चारण कीजिए और मंत्रोच्चारण के बाद जैसे ही इस कपूर को आप वहाँ मिट्टी में दबाकर घर लौटेंगे, मानो आपका वशीकरण सिद्ध हो गया। जी हाँ, आपका जो वशीकरण है वो पूर्णतः सिद्ध हो जाएगा, लेकिन तब जब इस विधि को करते वक्त आपको कोई ना देखे, तभी ये प्रक्रिया जो है पूरी हो पाएगी। अगर किसी ने भी किसी ने भी आपको देख लिया तो ये प्रक्रिया अधूरी रह जाएगी और वशीकरण नहीं हो पाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि वशीकरण हो, सही तरीके से वशीकरण हो, जो व्यक्ति है वो पूर्ण तरह से आपका हो जाए, सिर्फ और सिर्फ आपका ही होकर रहे, तो उसके लिए इस वशीकरण विधि को सही तरीके से कीजिए। और इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिए कि जब भी आप ये विधि कर रहे हों तो आपको कोई ना देखे। अगर किसी ने देख लिया तो वशीकरण विधि जो है वही जो है वो ख़त्म हो जाएगी, वो अपना असर नहीं दिखा पाएगी। इसलिए इस बात का खास तौर पर ध्यान रखें। और कोई समस्या है, कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं, कोई समस्या है, कोई सवाल है जिसे आप पूछना चाहते हैं, कोई जानकारी चाहते हैं, तो आपकी स्क्रीन पे जो नंबर दिखाया जा रहा है उस नंबर पे कॉल करें, अपने सवाल का जवाब लें। कोई समस्या है तो उस समस्या का समाधान भी आप उस नंबर पे कॉल कर कर ले सकते हैं। कॉल कीजिए, अपनी समस्या का समाधान लीजिए। कई बार एक ऐसी समस्या हो जाती है जिसका हम काफ़ी समय से जिसको झेलते आ रहे हैं, जिसका उपचार, जिसका जो तरीका है जिसे दूर करने का, वो हमें नहीं मिल रहा। लेकिन आपकी कोई समस्या ऐसी नहीं है जिसका समाधान हमारे पास नहीं है। सिर्फ एक कॉल की दूरी पर आपकी समस्या और समाधान है। आप कॉल कीजिए, आपकी समस्या का समाधान किया जाएगा, आपको बताया जाएगा कि किस तरह क्या ऐसा करें आप कि आपकी समस्या का समाधान हो जाए और ये जो दुख के बादल आप पर घिर आए हैं वो छट जाएं और वापस से आप पर खुशियों की बारिश हो जाएगी। तो इस बात का ध्यान रखिए, कॉल कीजिए, अपनी समस्या का समाधान लीजिए। और दर्शकों, फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, फिर हाजिर होंगे एक नए तरीके के साथ जिसमें आपको बताएंगे कि किस तरह आप खुश रह सकते हैं और अपने आप को खुशहाल ज़िंदगी दे सकते हैं। जय माता दी।